Hello friends, welcome to crazy GK direct. दोस्तों, आज के सेशन में हम Current Affairs का महा रिवीजन करने वाले हैं, यानी 1 से लेके 21 मई तीन हफ्तों का Current Affairs का महावार करने वाले हैं। आप पूरे सेशन को बहुत ही मन लगा के सुनिएगा। मैं झुकेगा नहीं, मैं एग्जाम से डरेगा नहीं, ये वाली सीरीज पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आप पूरे सेशन को जब सुनेंगे तो आप हर एक प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स पे भी देंगे और साथ में अपने कॉपी पेन लेकर के भी बैठना है। हर एक प्रश्न का उत्तर आपको कॉपी पे लिखना है। लास्ट में सभी जो प्रश्न हैं, 40 क्वेश्चंस मैंने यहाँ पे सिलेक्ट किए हैं। आप अपना स्कोर बताएं कि आपने 1 से लेके 21 मई तक कितने अच्छे से पढ़ाई की है। तो चलिए फ्रेंड्स, देर नहीं करते हैं, शुरू करते हैं आज का बेहतरीन सेशन। असफलता का मतलब ये नहीं है दोस्तों कि आप असफल हैं, बल्कि इसका सीधा मतलब इतना है कि आप अभी तक सफल नहीं हुए। दोस्तों, असफलता एक चुनौती है, इसे स्वीकार करो। क्या कमी रह गई देखो और सुधार करो, और जब तक ना सफल हो तुम, नींद चैन को त्यागो तुम, संघर्ष का मैदान छोड़ मत भागो तुम। ऐसे ही कुछ किए बिना जय जयकार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। देखिए फ्रेंड्स, आज का सबसे पहला इंपॉर्टेंट Current Affairs आपके सामने रहा। हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति शेख खलीफा बिन जायद अल नहयान का निधन हो गया है? The president of which country Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan has passed away. तो देखिए, ये संयुक्त अरब अमीरात के राष्ट्रपति थे जिनका हाल ही में निधन हुआ है। इनका निधन कब हुआ है? 13 मई 2022 को। दोस्तों, इनकी याद में भारत सरकार ने इनके निधन पर 14 मई 2022 को एक दिन का राजकीय शोक भी घोषित किया। और जब भी कोई राजकीय शोक घोषित किया जाता है तो जो हमारा राष्ट्रीय ध्वज है यानी तिरंगा, उसे आधा झुका दिया जाता है। दोस्तों, यूएई में इनके निधन पर 40 दिनों का राष्ट्रीय शोक घोषित किया गया है। देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको बताना चाहूंगा, शेख खलीफा 3 नवंबर 2004 को यूएई के राष्ट्रपति बने थे। ये दूसरे राष्ट्रपति बने थे किस देश के? संयुक्त अरब अमीरात के। देखिए friends, second important current affairs आपके सामने रहा। हाल ही में देश के 29वें सेना अध्यक्ष के रूप में किसने पदभार को ग्रहण किया है? Who has taken over as the 29th army chief of the country? तो इनका क्या नाम है? मनोज पांडे। ये किनका स्थान लेंगे? मनोज मुकुंद नरवणे जी का स्थान लेंगे, जो कि 28th सेना अध्यक्ष थे।
दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूंगा ये नए आर्मी चीफ का चार्ज इन्होंने कब लिया? 30 अप्रैल 2022 को। 28वें सेना अध्यक्ष एम एम नरवणे 30 अप्रैल को रिटायर हो चुके हैं। दोस्तों, मनोज पांडे इस पद पर पहुंचने वाले सबसे पहले इंजीनियर हैं। इन्होंने इंपॉर्टेंट ऑपरेशन का लीडरशिप भी लिया था, जैसे सिक्किम और लद्दाख बॉर्डर। इन्होंने बहुत सारे ऑपरेशन का नेतृत्व किया है। देखिए friends, third important current affairs आपके सामने रहा। हाल ही में केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सीबीएसई के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इनका क्या नाम है? निधि छिब्बर। क्या नाम है इनका? निधि छिब्बर। दोस्तों, ये निधि छिब्बर जो है अभी भारी उद्योग मंत्रालय में अतिरिक्त सचिव थी। अब ये क्या बना दी गई हैं? केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की चेयरपर्सन नियुक्त की गई हैं। एक और नियुक्ति आप याद रखिएगा, विवेक कुमार देवांगन, इन्हें विद्युत मंत्रालय के आरईसी लिमिटेड के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। फोर्थ इंपॉर्टेंट Current Affairs की ओर बढ़ते हैं फ्रेंड्स। तो ये रहा प्रश्न, हाल ही में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने किस देश की संसद के दोनों सदनों को संबोधित किया है? तो दोस्तों, हाल ही में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी जमैका की यात्रा पर थे। इन्होंने ज्वाइंट मीटिंग को संबोधित किया है। दोस्तों, यहाँ पे ज्वाइंट मीटिंग की बात आ रही है तो भारत में भी ज्वाइंट मीटिंग का प्रावधान आर्टिकल नंबर 108 में है। ज्वाइंट मीटिंग कौन बुलाता है? तो देश का राष्ट्रपति ज्वाइंट मीटिंग बुलाता है, लेकिन उसका अध्यक्ष कौन होता है? लोकसभा का स्पीकर। वर्तमान में ओम बिरला, कौन? ओम बिरला, ये जो है लोकसभा के अध्यक्ष हैं। दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूंगा, ध्यान से सुनना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। दोस्तों, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद किस नंबर के राष्ट्रपति हैं? तो भारत के फोर्टीन प्रेसिडेंट हैं, याद रखिएगा। इसके अलावा बात करें तो राष्ट्रपति जी ने जमैका सरकार के द्वारा किंगस्टन में एक एवेन्यू का नाम भीमराव अंबेडकर के नाम पर रखा गया और इसका उद्घाटन भी किसने किया है? हमारे राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने।
बिग अनाउंसमेंट है आप सभी के लिए crazy GK trick live classes भी ला रहा है और ये लाइव क्लासेस कहाँ पे चलेंगी? रूट पर चलेंगी। आपको रूट एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। दोस्तों, root application crazy GK trick के द्वारा ही पावर्ड किया गया है। डाउनलोड कीजिए रूट एप्लीकेशन को। यहाँ पर आपको रेस हैंड भी मिलेगा, जहाँ पर आप अपने लाइव सेशन के दौरान कोई भी डाउट आता है आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पर ट्रिक्स, पाँच दिन क्लासेस चलेंगे एक हफ्ते में और बाइलिंगुअल लैंग्वेज में हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में आपको क्लासेस मिलेंगी। दोस्तों, रूट एप्लीकेशन को आप डाउनलोड करें, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। यहाँ पर आपको हर विषय का फ्री टेस्ट भी मिलेगा, तो आप इन फ्री टेस्ट को भी ज्वाइन कर सकते हैं हर सब्जेक्ट का, स्पेशली Current Affairs का जो आप पढ़ रहे हैं।
फिफ्थ इंपॉर्टेंट Current Affairs आपके सामने रहा। हाल ही में विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2022 जारी किया गया और भारत को कौन सी रैंक मिली है? दोस्तों, भारत की रैंक पहले से घट गई है। आप अपना आंसर कमेंट बॉक्स पे दें और कॉपी पे भी लिख लें। तो इसका सही उत्तर है डेढ़ सौ। भारत 150 प्लेस पर पहुंच चुका है किसमें? विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में। देखिए 180 देशों को सर्वे में रखा गया था। ये रिपोर्ट किसके द्वारा पेश की गई है? रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स के द्वारा वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2022 जारी किया गया। ये कहाँ की संस्थान है? तो ये फ्रांस की है। दोस्तों, इस सूचकांक में सबसे ऊपर कौन सा देश है? तो यह है नॉर्वे। दूसरे नंबर पे है डेनमार्क, तीसरे पे स्वीडन है, एस्टोनिया फोर्थ प्लेस पर है और फिनलैंड फिफ्थ प्लेस पर है। भारत को 41 का स्कोर मिला है। 2021 में भारत 142 प्लेस पे था। भारत की रैंक और भी घट गई है और भारत अब 150 प्लेस पे पहुंच गया है। चलिए फ्रेंड, चलते हैं सिक्स्थ इंपॉर्टेंट जोरदार प्रश्न की ओर। प्रश्न आपके सामने ही रहा। हाल ही में 8000 मीटर से ऊंची पांच चोटियों को फतेह करने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? इनका क्या नाम है? दोस्तों, इनका नाम है प्रियंका मोहिते। क्या नाम है? प्रियंका मोहिते। अब आपसे प्रश्न ये पूछा जाएगा कि प्रियंका मोहिते किस राज्य से संबंधित है? तो ये महाराष्ट्र के सतारा की हैं। इन्होंने 5 मई 2022 को कौन सा पर्वत? कंचनजंगा पर्वत की चढ़ाई की, जो कि 8586 मीटर की ऊंचाई पर है। दोस्तों 8000 मीटर से अधिक ऊंची पांच चोटियों को फतेह करने वाली, ऐसा कारनामा करने वाली ये पहली भारतीय महिला बन गई हैं। दोस्तों, अगर आपसे पूछा जाए कि कंचनजंगा कहाँ पर है, तो सिक्किम में है। ये दुनिया की तीसरी सबसे ऊंची चोटी है। दोस्तों, दुनिया की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट है, जो कि 8850 मीटर पर है। दूसरा है के टू, जो कि काराकोरम दर्रे में है, जम्मू एंड कश्मीर में। देखिए friends, seventh important current affairs आपके सामने रहा। हाल ही में महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप में निकहत जरीन ने कौन सा मेडल जीता है? Which medal did Nikhat Zareen win in the women's world boxing championship? तो देखिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इन्होंने गोल्ड मेडल हासिल करके भारत का नाम ऊंचा कर दिया है। देखिए, निकहत जरीन कितने किलोग्राम वेट कैटेगरी में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है? 52 केजी। फाइनल में इन्होंने थाईलैंड की जीत पोंग जूटा मेंस के खिलाफ शानदार लड़ाई लड़ी और भारत को गोल्ड मेडल दिला दिया। देखिए, इसका आयोजन कहां पर हुआ है? तो इसका आयोजन हुआ है तुर्की के इस्तानबुल में। दोस्तों, विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीतने वाली ये पांचवी भारतीय महिला बनी है। दोस्तों, अब नेक्स्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs की ओर बढ़ते हैं। थॉमस कप 2022 हाल ही में किसने जीता है? Who has won the Thomas Cup 2022? तो थॉमस कप को जीता है भारत ने। किसको हरा करके? इंडोनेशिया को हरा करके भारत ने जीता है। दोस्तों, ध्यान देने वाली बात यह है कि थॉमस कप जो है ये मेल बैडमिंटन चैंपियनशिप है। वहीं पे अगर आपको नाम सुनाई दे ऊबर कप, तो ऊबर कप जो है ये महिला बैडमिंटन चैंपियनशिप है।
भारतीय पुरुष बैडमिंटन टीम ने इतिहास रचा और तिहत्तर साल में पहली बार इंडोनेशिया को हराकर थॉमस कप पर कब्जा कर लिया। भारत ने इंडोनेशियाई टीम को तीन ज़ीरो से हराया है। मैं आपको बताना चाहूँगा, सबसे ज़्यादा सफल टीम जो कि थॉमस कप पर है, वो है इंडोनेशिया। दोस्तों, सिंगल्स में लक्ष्य सेन और किदाम्बी श्रीकांत ने जीत हासिल की। वहीं पर डबल्स में सात्विक और चिराग की जोड़ी ने जीत हासिल की है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs आपके सामने रहा, ध्यान से सुनना है। हाल ही में human rated solid rocket booster H S two hundred का परीक्षण किसके द्वारा किया गया? तो किसके द्वारा किया गया है? इसरो के द्वारा। दोस्तों, इसरो जो संस्थान है, ये भारत में स्पेस डेवलपमेंट के लिए कार्य करती है, ठीक है? सैटेलाइट डेवलपमेंट, अंतरिक्ष विज्ञान के लिए कार्य करती है। दोस्तों, इसरो के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? एस सोमनाथ। क्या नाम है इनका? एस सोमनाथ। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? बेंगलुरु में है। इसकी स्थापना कब हुई? 1969 में। अब आइए जानते हैं कि एच एस टू हंड्रेड का क्या कार्य है। तो ये जो एच एस टू हंड्रेड है, ये गगनयान मानव मिशन प्रोग्राम का एक इंपॉर्टेंट पार्ट है, जो गगनयान को लॉन्चिंग करने में, प्रक्षेपित करने में मदद करेगा। देखिए इसकी लॉन्चिंग कहाँ पर हुई है? श्रीहरिकोटा के सतीश धवन स्पेस सेंटर में इसकी लॉन्चिंग हुई। 135 सेकेंड में 203 टन का ठोस प्रणोदक, यानी solid fuel solid fuel, solid propellant आप कह सकते हैं, ईंधन का इस्तेमाल किया गया। देखिए टेंथ इंपॉर्टेंट Current Affairs आपके सामने रहा। देव सहायम पिल्लई को वेटिकन में पोप फ्रांसिस कैथोलिक चर्च के द्वारा संत घोषित किया गया। इनका जन्म किस राज्य में हुआ था? तो इनका जन्म कहाँ पर हुआ था? तमिलनाडु में। कहाँ पर हुआ था? तमिलनाडु में। दोस्तों, देव सहायम पिल्लई जो हैं, पहले ऐसे भारतीय बने हैं जिन्हें पोप फ्रांसिस के द्वारा संत घोषित किया गया है। इनका जन्म 1712 में तमिलनाडु के कन्याकुमारी ज़िले के नट्टलम गाँव में हुआ था। दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा 1745 में कैथोलिक बन गए, इन्होंने ईसाई धर्म को अपना लिया और इन्होंने अपना नाम लेजारुस रख लिया। देखिए friends, eleventh important current affairs आपके सामने रहा। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस मनाया गया। तो अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस कब मनाया गया? आइए जानते हैं कि संग्रहालय दिवस क्यों मनाया जाता है। तो सबसे पहले इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में दें। आप अपना आंसर कॉपी पे भी लिख सकते हैं। 18 मई को हर साल अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस मनाया जाता है। देखिए इसका उद्देश्य क्या है? सोशल डेवलपमेंट में जो सामाजिक विकास है उसमें म्यूजियम की भूमिका के बारे में लोगों को अवेयर करना। दोस्तों, आपको म्यूजियम में क्या देखने को मिलेगा? आपको प्राचीन साक्ष्य मिलेंगे, एंशिएंट एविडेंस मिलेंगे, जो हमारे हिस्ट्री से हमें कनेक्ट करता है, हमारी सभ्यता से हमें जोड़ता है और हमारी समझ को डेवलप करता है, किस प्रकार से प्राचीन में हम लोग रहते थे। तो म्यूजियम इसलिए बहुत ज़रूरी है। इंटरनेशनल काउंसिल ऑफ म्यूजियम के द्वारा 1977 से हर साल ये दिवस मनाया जा रहा है।
दोस्तों, इंटरनेशनल काउंसिल ऑफ म्यूजियम कैसी संगठन है? यह एक नॉन प्रॉफिट गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है जिसका मुख्यालय फ्रांस की कैपिटल पेरिस में है। थीम याद रखिएगा, द पावर ऑफ म्यूजियम। चलिए दोस्तों, चलते हैं ट्वेल्थ इंपॉर्टेंट Current Affairs की ओर। हाल ही में केंटन कूल ने कौन सी बार माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई की है? How many times has Kenton Cool climbed Mount Everest? तो दोस्तों, इन्होंने सोलहवीं बार माउंट एवरेस्ट की चढ़ाई की। अब आपसे प्रश्न ये पूछा जाएगा कि केंटन कूल किस देश के नागरिक हैं? तो ब्रिटिश नागरिक हैं। इन्होंने सोलहवीं बार माउंट एवरेस्ट को फतेह किया है। इसके पहले ये जो रिकॉर्ड है अमेरिकी पर्वतारोही के नाम था। इनका क्या नाम है? डेव हैन। माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई की है। थर्टींथ इंपॉर्टेंट Current Affairs ये रहा। रिवीजन भी हो रहा है दोस्तों, साथ में आपका टेस्ट भी हो रहा है, इसलिए हर एक क्वेश्चन का आंसर आप लिखते चलिए। हाल ही में विश्व खाद्य पुरस्कार 2022 किसे दिया गया है? Who was given the World Food Prize 2022? तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने आपको ट्रिक बताया था, डॉक्टर सिंथिया रोसन जोएक को मिला है ये अवार्ड। ये किस देश की नागरिक हैं? ये अमेरिका की नागरिक हैं। दोस्तों, इन्हें ये पुरस्कार क्यों मिला है? क्योंकि उन्होंने बताया है कि जो खाद्य का उत्पादन है, जो फूड का प्रोडक्शन है, उस पर क्लाइमेट की वजह से कितना इम्पैक्ट पड़ रहा है। जो हमारा फूड पैटर्न है, फूड प्रोडक्शन का पैटर्न है, वही बदल गया है। तो इन्होंने इससे रिलेटेड रिसर्च को डेवलप किया, एक मॉडलिंग की है, इसलिए इन्हें यह पुरस्कार दिया गया है। दोस्तों, फोर्टीन्थ इंपॉर्टेंट Current Affairs ये रहा। हाल ही में मुख्यमंत्री मितान योजना किस राज्य में शुरू हुई है? इन विच स्टेट मुख्यमंत्री मितान योजना हैज स्टार्टेड? तो मुख्यमंत्री मितान योजना हाल ही में छत्तीसगढ़ राज्य के द्वारा शुरू की गई है। आइए समझते हैं कि मितान योजना क्या होता है। पहले छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री के बारे में जानते हैं, तो ये हैं भूपेश बघेल जी। दोस्तों, भूपेश बघेल जी ने इस मितान योजना की शुरुआत की है। इसके तहत क्या होगा दोस्तों, छत्तीसगढ़ के जो निवासी हैं अपने घर पर लगभग 100 सार्वजनिक सेवाओं का लाभ उठा सकते हैं। मितान का मतलब होता है मित्र या दोस्त। आपको अपने मितान को कॉल करना है, इसके लिए आपको टोल फ्री नंबर दिया गया है 14545 और अपने मितान से संपर्क कर सकते हैं। जो भी मुझे छत्तीसगढ़ का जो यूज़र है, जो छत्तीसगढ़ का लिसनर है, स्टूडेंट है, सुन रहा है, तो आपको 14545 को डायल करना है। चलिए हमारे छेना के रसगुल्लों फिफ्टींथ इंपॉर्टेंट Current Affairs की ओर। हाल ही में संयुक्त राष्ट्र मानव अधिकार परिषद में रूस की जगह कौन सा देश शामिल होगा? Which country will replace Russia in United Nation Human Rights Council? तो दोस्तों, हाल ही में चेक गणराज्य रूस की जगह शामिल होगा। दोस्तों, रूस को हटा दिया गया है। आप सभी को पता है कि संयुक्त राष्ट्र मानव अधिकार परिषद ह्यूमन राइट्स के लिए कार्य करता है और रशिया ने बहुत गलत किया है। रशिया यूक्रेन पर वॉर कर चुका है और अभी भी वॉर कंटिन्यू है, इसलिए बहुत सारे सैंक्शंस लगाए जा रहे हैं रशिया के ऊपर।
देखिए, ये जो चेक गणराज्य है, इसे 157 वोट मिले इनके फेवर में और चेक गणराज्य रूस द्वारा छोड़ा गया कार्यकाल अब पूरा करेगा। देखिए friends, sixteen important current affairs आपके सामने रहा। हाल ही में राष्ट्रीय साइबर फॉरेंसिक प्रयोगशाला का उद्घाटन कहाँ किया गया है? Where was the cyber forensic laboratory inaugurated? तो कहाँ पे किया गया है फ्रेंड्स? हैदराबाद में। हैदराबाद में किसके द्वारा किया गया है? केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह जी के द्वारा। दोस्तों, हैदराबाद में सेंट्रल फॉरेंसिक साइंस लेबोरेटरी के परिसर में नेशनल साइबर फॉरेंसिक लेबोरेटरी का शुभारंभ किया गया है। अब आइए जानते हैं कि ये प्रयोगशाला क्यों बनाई गई है। दोस्तों, हम डिजिटल एरा में हैं, हम डिजिटल युग में, जहां पर साइबर क्राइम होना एक आम बात है। दोस्तों, जिनके साथ साइबर क्राइम हुआ है तो वो क्या करेंगे, अपने प्रॉब्लम्स को अगर वो चाहते हैं उसका सोल्यूशन जो उनके साथ हुआ है कि जल्दी से मामला सुलझ जाए, इसके लिए इसका गठन किया गया है। तो मामलों के समाधान में तेजी लाने के लिए योजना बनाई जा रही है। दोस्तों, गृह मंत्रालय ने दिसंबर 2021 में एनसीएफएल हैदराबाद की स्थापना को मंजूरी दी थी। चलिए दोस्तों, चलते हैं सेवनटीन्थ इंपॉर्टेंट Current Affairs की ओर। तो देखिए फ्रेंड्स, हाल ही में अगले मुख्य चुनाव आयुक्त तो कौन होंगे? Who will be the next chief election commissioner? तो अगले चुनाव आयुक्त तो बनाए गए हैं, तो इनका क्या नाम है? राजीव कुमार। ये twenty fifth chief election commissioner बनाए गए हैं। दोस्तों, यदि आपसे पूछा जाए कि निर्वाचन आयोग से संबंधित जो प्रावधान है हमारे संविधान में किस भाग में है, तो भाग 15 में है, पार्ट 15 में है। और किस आर्टिकल से किस आर्टिकल तक है? 323 से लेके 329 आर्टिकल तक है। राजीव कुमार मुख्य चुनाव आयुक्त नियुक्त किए गए हैं कब? 15 मई को एक कार्यभार को ग्रहण कर चुके हैं। ये जानकारी केंद्रीय कानून मंत्री किरण रिजिजू ने अपने ट्वीट अकाउंट से दी है। एटीन्थ इंपॉर्टेंट Current Affairs आपके सामने रहा। हाल ही में भारती एयरटेल के एमडी और सीईओ कौन बने हैं? Who has become the MD and CEO of Bharti Airtel? तो इनका क्या नाम है? गोपाल विट्टल। गोपाल विट्टल जो है दोस्तों 31 जनवरी 2028 तक अपने कार्यकाल को संभालेंगे। दोस्तों, भारती एयरटेल जो है यह एक टेलीकॉम कंपनी है जिसकी स्थापना 7 जुलाई 1995 को सुनील भारती मित्तल के द्वारा की गई थी। देखिए friends, twentieth important current affairs आपके सामने रहा। हाल ही में त्रिपुरा के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? Who has become the new chief minister of Tripura? तो इनका क्या नाम है? मानिक साहा। ये किनका स्थान लेंगे? विप्लव कुमार देव का स्थान लेंगे, जो 14 मई 2022 को अपने पद से इस्तीफा दे चुके हैं। देखिए, इसके पीछे राजनीतिक कारण माना जा रहा है कि इन्होंने इस्तीफा दिया है। विप्लव कुमार देव किस वर्ष त्रिपुरा के सीएम बने? 2018 में। इन्होंने अपना इस्तीफा किसे दिया है? राज्यपाल सत्यदेव नारायण आर्य को। चलिए मित्रों, चलते हैं twenty first important current affairs की ओर। किन भारतीय पत्रकारों को पुलित्जर पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है? तो इनका क्या नाम है? अदनान आबिदी, सना इरशाद मट्टू, अमित दवे और दानिश सिद्दीकी। 22 इंपॉर्टेंट Current Affairs ये रहा। हाल ही में सूचना प्रौद्योगिकी सचिव किसे बनाया गया है? Who has become the information technology secretary recently? तो इनका क्या नाम है? अलकेश कुमार शर्मा। अलकेश कुमार शर्मा सीनियर आईएएस अधिकारी हैं। ये इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के सेक्रेटरी बनाए गए हैं। देखिए, इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के मंत्री कौन है? अश्विनी वैष्णव है। कौन है? अश्विनी वैष्णव, जो कि भारत के वर्तमान रेल मंत्री भी हैं। इसके पहले बात करें, अलकेश जी कैबिनेट सचिवालय में अतिरिक्त सचिव और सचिव के रूप में कार्य कर चुके हैं। चलिए दोस्तों, चलते हैं 22 इंपॉर्टेंट Current Affairs की ओर। तो प्रश्न आपके सामने रहा, हाल ही में 2021 के ग्रीष्मकालीन डेफलिम्पिक्स में भारत में टोटल कितने मेडल जीते हैं? How many medals has India won in 2021 summer Deaflympics? तो इसका सही उत्तर है 16 मेडल। दोस्तों देखिए, कई जगहों पर मैंने जब ऑफिशियल साइट पर चेक किया था तो ये 17 मेडल था, लेकिन जब हम मेडल टैली को देखते हैं तो वहाँ पे 16 मेडल है। तो ये कंफ्यूजन का स्टेट था, वहीं से मैंने निकाला है। अभी भी कंफ्यूजन है दोस्तों, कहीं 16 दिख रहा है, कहीं 17 दिख रहा है। थोड़ा समय और बीत जाने दीजिए, मैं आपको बता दूंगा। आप अभी 16 मेडल देखें, क्योंकि मेडल टैली में 16 है, वहीं पे हम ऑफिशियल साइट में देखते हैं तो 17 दिख रहा है। दोस्तों 2021 का समर डेफलिम्पिक्स कहाँ पर हुआ है? तो ये हुआ है ब्राजील में। कहाँ पर? ब्राजील में। कैक्सियास डो सुल में इसका आयोजन किया गया। थीम याद रखिए, मोटो याद रखिए, sports comes from our hearts. Shubhankar क्या है? Ring tailed cotinino. Twenty third important current affairs की ओर बढ़ते हैं। हाल ही में विश्व बैंक ने श्रेष्ठ परियोजना को लागू करने के लिए किस राज्य को साढ़े तीन सौ मिलियन अमेरिकी डॉलर की मंजूरी प्रदान की है? तो विश्व बैंक ने श्रेष्ठ परियोजना के तहत गुजरात राज्य की मदद की है। देखिए, श्रेष्ठ योजना क्यों चालू की गई है, इसके पीछे क्या उद्देश्य है? सरकार जो है, जो रूरल एरिया है, जो अर्बन एरिया है, वहां के लोगों के लिए हेल्थ सर्विसेज का प्रोवाइड करेगी, हेल्थ सर्विसेज को एक्सपैंड करेगी और एपिडेमिक प्रिवेंशन सिस्टम को मजबूत करेगी। यानी ऐसी कोई महामारी ना हो, कोई ऐसी बीमारी बनती है तो उसे तुरंत ही वहां पे ख़त्म कर दिया जाए, ऐसा इरेडिकेशन किया जाए, ये सारा सिस्टम श्रेष्ठ परियोजना के तहत लागू किया जाए। ध्यान देने वाली बात यह है दोस्तों, इसमें 500 मिलियन अमेरिकी डॉलर का खर्चा आएगा, जिसमें से 350 वर्ल्ड बैंक देगा और 150 मिलियन अमेरिकी डॉलर <clears throat> गुजरात सरकार खुद वहन करेगी। Twenty fourth important current affairs आपके सामने रहा, धुआं धुआं कर देंगे। बारहवीं हॉकी इंडिया सीनियर महिला राष्ट्रीय चैंपियनशिप 2022 का हाल ही में चैंपियन कौन सा राज्य बना है? तो दोस्तों इस राज्य का नाम है ओडिशा।
उड़ीसा ने किस राज्य को हराया है? कर्नाटक को। कितने से? दो ज़ीरो से हराया है। पूनम बारला और आशिम कंचन बारला का इसमें प्रमुख योगदान है। दोस्तों, हाल ही में twelfth senior men's national hockey championship का भी आयोजन हुआ और इसमें हरियाणा विनर बना। दोस्तों twenty fifth important current affairs आपके सामने रहा। जोरदार प्रश्न है, ध्यान से सुनना है और हर एक प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स पे देना है, साथ में कॉपी पे भी अपना आंसर लिखना है। तो देखिए, एंड्रयू साइमंड किस देश के क्रिकेटर थे जिनका हाल ही में निधन हो गया है? तो आप तो सभी जानते हैं, वर्ल्ड फेमस थे, ऑस्ट्रेलिया के प्लेयर थे, इनकी सड़क दुर्घटना में निधन हो गया है। दोस्तों, हाल ही में एक और ऑस्ट्रेलियाई प्लेयर का निधन हुआ, तो शेन वॉर्न की थाईलैंड में फार्म हाउस पर हार्ट अटैक से इनका निधन हो चुका है। चलिए फ्रेंड, चलते हैं twenty six important current affairs की ओर। हाल ही में कामी रीता शेरपा ने 26वीं बार माउंट एवरेस्ट पर चढ़कर अपना ही रिकॉर्ड तोड़ा है। इनका संबंध किस देश से है? तो दोस्तों, इनका संबंध है नेपाल से। कहां से है? नेपाल से। ये नेपाल की पर्वतारोही है कामी रीता शेरपा। इन्होंने 26 टाइम्स माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई की है। और दोस्तों, इन्होंने पुराने पारंपरिक दक्षिण पूर्वी रिज मार्ग का इस्तेमाल करते हुए ये मुकाम हासिल किया है। सबसे पहली बार 1994 में पहली बार माउंट एवरेस्ट की इन्होंने चढ़ाई की थी। चलिए सत्ताईसवां धमाकेदार प्रश्न ये आ गया। रामगढ़ विषधारी अभ्यारण्य को भारत का 52 नंबर का बाघ अभ्यारण्य अधिसूचित किया गया। यह किस स्टेट में है? यह किस राज्य में है? तो दोस्तों, किस राज्य में है? राजस्थान राज्य में है। ये जानकारी हमें किसने दी है? केंद्रीय पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र यादव जी ने। दोस्तों, मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, सबसे ज्यादा जो बाघ हैं किस राज्य में पाए जाते हैं? एमपी में पाए जाते हैं। दूसरे नंबर पर कहां पर पाए जाते हैं? कर्नाटक में। कहां पर? देखिए फ्रेंड्स, यदि आपसे पूछा जाए कि राजस्थान में कितने बाघ अभ्यारण्य है, तो यहाँ पे चार बाघ अभ्यारण्य है। पहला रणथंभौर है, दूसरा सरिस्का है और तीसरा है मुकुंदरा और चौथा अब बन गया है रामगढ़ विषधारी अभ्यारण्य। ट्वेंटी एट्थ इंपॉर्टेंट धमाकेदार प्रश्न फिर से, मार्कोस जूनियर किस देश में राष्ट्रपति का चुनाव जीत चुके हैं? Marcos junior has won the presidential election of which country? तो दोस्तों, ये फिलीपींस के राष्ट्रपति का चुनाव जीत चुके हैं और दोबारा से ये सत्ता पे वापसी कर चुका है मार्कोस राजवंश। मार्कोस जूनियर जो है फिलीपीन तानाशाह फर्डिनेंड मार्कोस के बेटे हैं। ट्वेंटी नाइन्थ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये रहा, रक्षा मंत्री के द्वारा लॉन्च किया गया सूरत और उदयगिरी क्या है? What are Surat and Udaygiri launched by defence minister? तो दोनों ही वॉरशिप है। क्या है? वॉरशिप है। डिफेंस मिनिस्टर कौन है? तो राजनाथ सिंह डिफेंस मिनिस्टर है। ये जो दोनों शिप हैं मेड इन इंडिया हैं, यानी भारत में ही निर्मित है, ये इंडिजीनियस है, स्वदेशी निर्मित है।
दोस्तों, ये कहाँ पे बनी है और किसके द्वारा बनाई गई है? तो इसको किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? Mazagon dock ship yards limited Mumbai में इसे लॉन्च किया गया है। दोस्तों, जब तक तोड़ेंगे नहीं, तब तक छोड़ेंगे नहीं। थर्टीएथ इंपॉर्टेंट Current Affairs आपके सामने रहा। हाल ही में इंडिगो के सीईओ किसे नियुक्त किया गया है? देखिए, इंडिगो का फुल फॉर्म है InterGlobe Aviation Limited. Who has been appointed as the CEO of InterGlobe Aviation Limited? तो किसे बनाया गया है? पीटर अल्बर्स को बनाया गया है। दोस्तों, पीटर्स एल्बर्स किसकी जगह लेंगे? रोनो जॉय दत्ता की जगह लेंगे। इंडिगो कहाँ पर है? इसका मुख्यालय गुरुग्राम में है और इसके प्रबंध निदेशक राहुल भाटिया जी हैं। इंडिगो की स्थापना 2006 में हुई थी। Thirty first important current affairs जोरदार ये रहा। भारतीय उद्योग परिसंघ के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? Who has become the new president of Confederation of Indian Industry? आप अपना आंसर कमेंट बॉक्स पे लिख ले, कॉपी पे लिख ले और चेक करते रहिए क्या आपसे प्रश्न बन रहे हैं। तो इसका सही उत्तर है संजीव बजाज। क्या उत्तर इसका? संजीव बजाज। ये टाटा स्टील के सीईओ टीवी नरेंद्रन की जगह लेंगे। दोस्तों, भारतीय उद्योग परिसंघ की स्थापना 1895 में हुई है, जिसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। 32 इंपॉर्टेंट Current Affairs ये रहा। मैड्रिड ओपन का खिताब हाल ही में किसने जीता है? Who has won the Madrid Open title? तो इनका नाम है कार्लोस अल्कराज। कार्लोस अल्कराज किस देश के खिलाड़ी हैं? तो ये स्पेन के खिलाड़ी हैं। इन्होंने अलेक्जेंडर ज्वेरेव को हराया, जो कि एक जर्मन टेनिस प्लेयर हैं। दोस्तों, फाइनल में पहुंचने से पहले इन्होंने धुआं धुआं कर दिया दुनिया के नंबर एक खिलाड़ी नोवाक जोकोविच, जो कि सर्बिया के प्लेयर हैं, राफेल नडाल, इन लोगों को भी हरा दिया है। और दोस्तों, इस जीत के साथ कार्लोस अल्कराज जो है किस रैंक पे पहुंच गए हैं? छठे स्थान पर पहुंच गए हैं। 33 इंपॉर्टेंट Current Affairs आपके सामने रहा। रुकना नहीं है, झुकना नहीं है। पुष्पा कभी रुकेगा नहीं, कभी झुकेगा नहीं, कभी थकेगा नहीं। एलिजाबेथ बॉर्न को किस देश के प्रधानमंत्री के रूप में हाल ही में नियुक्त किया गया है? प्राइम मिनिस्टर बनी है, तो इसका सही उत्तर है फ्रांस। हाल ही में दोस्तों दोबारा से राष्ट्रपति बने हैं इमैनुअल मैक्रो, किस देश के? फ्रांस के। तो इनके द्वारा एलिजाबेथ बॉर्न को फ्रांस के नए प्रधानमंत्री के रूप में नामित किया गया है। दोस्तों, एलिजाबेथ बॉर्न किन के स्थान पर आई हैं? जीन कास्टेस का ये स्थान लेंगी और वे इस पद पर काबिज होने वाली दूसरी महिला है। Thirty fourth important current affairs आपके सामने रहा। हाल ही में नेपाल में भारत के नए राजदूत कौन बने हैं? Who has become the new ambassador of India to Nepal? तो इनका नाम है नवीन श्रीवास्तवा। क्या नाम है? नवीन श्रीवास्तव। आइए जानते हैं। नवीन श्रीवास्तव वर्तमान में फॉरेन मिनिस्ट्री में एडिशनल सेक्रेटरी हैं। दोस्तों, यहाँ पे एक ऑप्शन दिया गया है हर्षवर्धन श्रृंगला। तो हर्षवर्धन श्रृंगला जो है फॉरेन मिनिस्ट्री में पहले विदेश सचिव थे, लेकिन इनका स्थान हाल ही में विनय मोहन क्वात्रा ने 1 मई 2022 को ले लिया है।
और देखिए, विनय मोहन क्वात्रा जो हैं, पहले नेपाल में भारत के दूत के रूप में कार्य कर चुके हैं। चलिए दोस्तों, चलते हैं thirty fifth important current affairs की ओर। कांस फ़िल्म फेस्टिवल किस देश को कंट्री ऑफ़ ऑनर चुना गया है? Which country has been chosen as the country of honour at the Cannes film festival? तो भारत को कंट्री ऑफ़ ऑनर चुना गया है। देखिए, जो फेस्टिवल है कब से कब तक चला? 17 मई से लेके 28 मई तक। और इस साल शुरू इस नई परंपरा को भविष्य में होने वाले फ़िल्म फेस्टिवल के संस्करणों में भी जारी रखा जाएगा। विशेष रूप से बात जो आपको जाननी है वो ये है कि जो दीपिका पादुकोण जी हैं, ये कांस फ़िल्म फेस्टिवल में जूरी के तौर पर चुनी गई हैं। दोस्तों, गर्दा उड़ा देंगे, दोस्तों धुआँ उड़ा देंगे। Thirty six important current affairs आपके सामने रहा। खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2021 में कितने पारंपरिक खेल को हाल ही में शामिल किया गया है? पहले तो आप ये जान लीजिए कि खेलो इंडिया यूथ गेम्स कहाँ पर हो रहा है? हरियाणा में हो रहा है। कहाँ पर हो रहा है? हरियाणा में हो रहा है। तो दोस्तों, इसमें पाँच खेलों को शामिल किया गया है। आइए जानते हैं कि कौन कौन से गेम है। पहला है गतका, दूसरा है थांगता, तीसरा है योगासन, चौथा है कलारी पयट्टू और पांचवा है मलखम। दोस्तों, चार से लेके तेरह जून तक पंचकुला, अंबाला, शाहाबाद, चंडीगढ़ और दिल्ली में खेलो इंडिया यूथ गेम्स का आयोजन किया जाएगा। दोस्तों, खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2020 का आयोजन इसके पहले गुवाहाटी, असम में किया गया। चलिए धुरंधरो thirty seventh important current affairs आपके सामने रहा। हाल ही में केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड सीबीडीटी के अध्यक्ष के पद का प्रभार किसे दिया गया है? इनका क्या नाम है? दोस्तों, इनका नाम है संगीता सिंह। किनके स्थान पर आ रही हैं? जेबी महापात्र। दोस्तों, दो मई को इन्होंने कार्यभार को संभाल लिया है। जेबी महापात्रा जो है पिछले साल सितंबर में केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड का इन्हें पूर्णकालिक अध्यक्ष नियुक्त किया गया था। देखिए, संगीता सिंह की बात करें तो उसके पहले लेखा परीक्षा और न्यायिक का ये प्रभार संभाल रही हैं और इनके पास आयकर और राजस्व और करदाताओं सेवाओं का भी अतिरिक्त प्रभार है। Thirty eighth important current affairs. तो दोस्तों, बहुत ही जरूरी है, आने वाले एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गौतम बुद्ध की जन्मस्थली लुम्बिनी पहुँचे। लुम्बिनी कहाँ पर है? लुम्बिनी किस देश में है? तो लुम्बिनी कहाँ पर है मेरे प्यारे दोस्तों? नेपाल में। कहाँ पर है? नेपाल में। ये कब यात्रा पर थे? 16 मई को। दुनिया का शांति का संदेश देने वाले भगवान बुद्ध की जन्मस्थली ये पहुँचे। दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लुम्बिनी में भारत की पहल पर बनाए जा रहे इंटरनेशनल सेंटर फॉर बौद्ध कल्चर एंड हेरिटेज की भी आधारशिला रखी। देखिए, नेपाल के प्रधानमंत्री कौन है? शेर बहादुर देउबा। नेपाल के राष्ट्रपति कौन है? विद्या देवी भंडारी।
Thirty ninth important current affairs ये रहा। इटालियन ओपन में अड़तीसवां मास्टर्स एक हज़ार का खिताब हाल ही में किसने जीता है? इनका क्या नाम है? तो दोस्तों इनका नाम है नोवाक जोकोविच। कमेंट बॉक्स में बताओ किस देश के खिलाड़ी मैंने आपको ट्रिक बताया था, याद है ना? तो नोवाक जोकोविच सर्बिया के प्लेयर हैं। किस देश के प्लेयर हैं? सर्बिया के प्लेयर हैं। दोस्तों इटालियन ओपन की बात करें तो इसका आयोजन कहाँ पर हो रहा है? इटली, रोम में इसका आयोजन हो रहा है, जो कि एक टेनिस टूर्नामेंट है। और ये किस कोर्ट में खेला जाता है? क्ले कोर्ट में खेला जाता है। आज का आखिरी इंपॉर्टेंट महारिवीजन का जो प्रश्न है वो ये रहा। अनिल बैजल किस केंद्र शासित प्रदेश के उपराज्यपाल थे जिन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है? तो दिल्ली के ये उपराज्यपाल थे। दोस्तों इन्होंने निजी कारणों की वजह से अपने पद से इस्तीफा दिया है और अपना जो इस्तीफा है इन्होंने देश के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी को भेजा है। राष्ट्रपति ही उपराज्यपाल और राज्यपाल की नियुक्ति करता है। अनिल बैजल जी दिल्ली के किस नंबर के उपराज्यपाल थे? Twenty first. दोस्तों अब मैं आपसे कुछ प्रश्न करने वाला हूं, जो भी आपने अभी तक पढ़ा है इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स पे देना है। और दोस्तों अगर आप लोगों ने कमेंट बॉक्स पे उत्तर नहीं दिया ना तो पाप लगेगा, फिर मत कहना कि एग्जाम निकला कि नहीं निकला। तो दोस्तों ध्यान से सुने और हर एक प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स पे जरूर दें। सीबीएसई के अध्यक्ष हाल ही में कौन बनी है? निकहत जरीन ने कितने किलोग्राम भार वर्ग में महिला विश्व बॉक्सिंग चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीता? थॉमस कप किस खेल से रिलेटेड है? इंटरनेशनल म्यूजियम डे कब मनाया जाता है? त्रिपुरा के नए मुख्यमंत्री कौन है? इन पांचों क्वेश्चंस के आंसर बड़े ईमानदारी से कमेंट बॉक्स पे दो और अपने भविष्य का निर्माण करो। दोस्तों तुम्हारा जन्म कुछ अच्छा करने के लिए हुआ है और इस बात को महसूस करो, डेली इसको दोहराओ। तो दोस्तों ये थे Current Affairs का महारिवीजन। मैंने सरप्राइज दिया, Weekly Current Affairs ही नहीं, मैंने आपको एक से लेके 21 मई बेजोड़ Current Affairs पढ़ाया ताकि आपका पूरे महीने का लगभग रिवीजन मैंने करा दिया है। तो दोस्तों ये थे इंपॉर्टेंट Current Affairs. फॉलो करना है crazygktrick को डिफरेंट सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर। Keep liking, keep sharing your channel Crazy GK Trick and don't forget to subscribe and press the bell icon button. यदि आपको हमारा crazygktrick का कभी Current Affairs नहीं मिलता है तो आप सर्च कर सकते हैं राजा सर Current Affairs, तो मैं आपको वहां पे भी मिल जाऊंगा। तो दोस्तों मुस्कुराते रहिए और अपने जो संकल्प है उसको हमेशा से ध्यान पे रखते हुए माता-पिता के आशीर्वाद से मेहनत करते रहिए। जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। जय हिंद, जय भारत।